Amravati जिले के जुड़वा शहर अचलपुर में 26 मार्च की दोपहर चार बजे अचलपुर के रेलवे स्टेशन परिसर में एक युवक तलवार एवं चाकू बेचने आने की गुप्त सूचना के आधार पर अचलपुर पुलिस ने उस युवक को रंगे हाथ गिरफ्तार किया। युवक के पास से तीन लोहे की तलवारें और दो चाकू बरामद किए गए, जिनकी कुल कीमत चार हजार छह सौ रुपये बताई गई है। पुलिस सूत्रों से मिली खबर के मुताबिक 26 मार्च को दोपहर अचलपुर के रेलवे स्टेशन परिसर से एक 24 वर्षीय युवक, जिसका नाम विजय वानखड़े, को पुलिस ने गिरफ्तार किया। यह युवक परतवाड़ा के कालंका माता झोपड़पट्टी परिसर का निवासी बताया जाता है। पुलिस ने आरोपी के खिलाफ भारतीय दंड विधान के 425 आर्म एक्ट के तहत कलम सैंतीस एक तीन का उल्लंघन करने पर भारतीय दंड विधान कलम 135 Maharashtra पुलिस अधिनियम के तहत कार्यवाही की है। यह कार्यवाही पुलिस अधीक्षक डॉक्टर हरिबालाजी एन, अपर पुलिस अधीक्षक श्याम घुगे, उपविभागीय पुलिस अधिकारी अब्दागिरे, थानेदार सेवानंद वानखड़े के मार्गदर्शन में पुलिस उपनिरीक्षक राजेश भालेराव, पुरुषोत्तम बावनेर, पुलिस कांस्टेबल विशाल, विलास, संदीप, मुजफ्फर आदि द्वारा की गई। vcn news नेटवर्क परतवाड़ा एवं Vidarbha News Amravati के लिए परतवाड़ा से जयकुमार घिया के साथ पंकज साबू की रिपोर्ट।